नमस्कार। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि पहनने योग्य चिकित्सा उपकरण क्या होता है और उसका उपयोग कैसे करते हैं। पहनने योग्य चिकित्सा उपकरण इलेक्ट्रॉनिक उपकरण होते हैं, जिन्हें पहनने वाले के स्वास्थ्य के बारे में डेटा एकत्र करने के लिए शरीर पर पहना जाता है। ये उपकरण हृदय गति, रक्तचाप, नींद के पैटर्न और गतिविधि स्तर जैसे विभिन्न स्वास्थ्य मेट्रिक्स पर डेटा एकत्र करने के लिए बायोसेंसर का उपयोग करते हैं। पहनने योग्य चिकित्सा उपकरणों का उपयोग विभिन्न उद्देश्यों के लिए किया जा सकता है, जिनमें शामिल है पुरानी स्थितियों की निगरानी, मधुमेह, हृदय रोग और अस्थमा जैसी पुरानी स्थितियों की निगरानी के लिए पहनने योग्य उपकरणों का उपयोग किया जा सकता है। इससे मरीजों को उनके लक्षणों को ट्रैक करने और किसी भी संभावित समस्या की जल्द पहचान करने में मदद मिल सकती है। बीमारियों की रोकथाम, पहनने योग्य उपकरणों का उपयोग फिटनेस के स्तर पर नज़र रखने और स्वस्थ आदतों पर प्रतिक्रिया प्रदान करके बीमारियों को रोकने के लिए किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, एक पहनने योग्य उपकरण पहनने वाले को बहुत देर तक बैठने के बाद उठने और घूमने की याद दिला सकता है। एथलेटिक प्रदर्शन में सुधार, फिटनेस मैट्रिक्स पर नज़र रखने और वर्कआउट पर प्रतिक्रिया प्रदान करके एथलेटिक प्रदर्शन को बेहतर बनाने के लिए पहनने योग्य उपकरणों का उपयोग किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, एक पहनने योग्य उपकरण पहनने वाले की हृदय गति और गति को ट्रैक कर सकता है ताकि उन्हें कसरत के दौरान अपने लक्ष्य क्षेत्र में रहने में मदद मिल सके। कुछ स्मार्टवॉच में ईसीजी मॉनिटरिंग और गिरने का पता लगाने जैसी सुविधाएँ भी होती हैं। फिटनेस ट्रैकर फिटनेस ट्रैकर आमतौर पर कलाई या टखने पर पहने जाते हैं और गतिविधि के स्तर को ट्रैक करने के लिए उपयोग किए जाते हैं, जैसे उठाए गए कदम, तय की गई दूरी और कैलोरी बर्न। कुछ फिटनेस ट्रैकर सतत ग्लूकोज मॉनिटरिंग सीजीएम उपकरण सीजीएम उपकरण त्वचा पर पहने जाते हैं और रक्त शर्करा के स्तर को लगातार मापते हैं। यह मधुमेह वाले लोगों के लिए उनके रक्त शर्करा के स्तर को प्रबंधित करने में सहायक हो सकता है। प्रत्यारोपण योग्य उपकरण प्रत्यारोपण योग्य उपकरण शरीर में डाले जाते हैं और विभिन्न स्वास्थ्य स्थितियों की निगरानी या उपचार के लिए उपयोग किए जाते हैं। उदाहरण के लिए, पेसमेकर का उपयोग दिल की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है और कर्णावत प्रत्यारोपण का उपयोग सुनवाई को बहाल करने के लिए किया जाता है। पहनने योग्य चिकित्सा उपकरण तेजी से लोकप्रिय हो रहे हैं क्योंकि वे अधिक किफ़ायती और उपयोग में आसान हो गए हैं।
इन उपकरणों में कई तरीकों से स्वास्थ्य देखभाल में सुधार करने की क्षमता है, जैसे लोगों के लिए अपने स्वास्थ्य की निगरानी करना आसान बनाना और डॉक्टरों को बेहतर उपचार निर्णय लेने के लिए अधिक डेटा प्रदान करना। कृपया मेरे चैनल Sv Medicourse को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आपको नर्सिंग और बीमारी के बारे में अधिक से अधिक जानकारी और जागरूकता मिले। धन्यवाद।